Hardik Pandya और नताशा की शादीशुदा जिंदगी पिछले लंबे समय से सुर्खियों में बनी हुई है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने के बाद भी नताशा की तरफ से कोई रिएक्शन सामने नहीं आया था। अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी में भी Hardik Pandya को बिना नताशा के ही देखा गया। ऐसे में फैंस ने अब ये मान ही लिया है कि दोनों के बीच कुछ भी ठीक नहीं है। वहीं तलाक की खबरों के बीच अब Hardik Pandya की एक लड़की के साथ तस्वीरें वायरल हो रही हैं, जिसमें क्रिकेटर काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं। इन तस्वीरों को देखने के बाद फैंस कयास लगा रहे हैं कि हार्दिक नताशा को छोड़कर इस लड़की को डेट कर रहे हैं। तो चलिए आज हम आपको इन तस्वीरों के पीछे छिपी सच्चाई के बारे में बताते हैं। बता दें कि इन वायरल तस्वीरों में नजर आ रही मिस्ट्री गर्ल का नाम Prachi Solanki है, जो कि एक डिजिटल क्रिएटर है। सोशल मीडिया पर प्राची की अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है। वहीं डिजिटल क्रिएटर होने के साथ साथ प्राची एक मशहूर मेकअप आर्टिस्ट भी हैं। बता दें कि Prachi Solanki ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर हार्दिक संग वीडियो शेयर कर अपना अनुभव साझा किया है। उन्होंने बताया कि Hardik Pandya की वो बहुत बड़ी फ़ैन है। वहीं रिपोर्ट्स की माने तो इन डेटिंग अफवाहों में कोई भी सच्चाई नहीं है। Hardik Pandya से पहले Prachi Solanki कई खेल हस्तियों के साथ सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर कर चुकी हैं। बता दें कि नताशा ने हाल ही में अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक क्रिप्टिक पोस्ट शेयर किया था, जिसमें वो भगवान से अपनी परेशानी दूर करने की बात कर रही थी। जी हाँ, नताशा ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक वीडियो शेयर करते हुए कहा था कि सिर्फ एक जेंटल रिमाइंडर, भगवान आपकी परेशानी को नहीं हटाता, वो सिर्फ इससे निकलने का रास्ता बताता है। वहीं एक्ट्रेस की बात करें तो इन दिनों वो अपने बेटे अगस्त्या के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करती हुई नजर आ रही हैं। नताशा ने हाल ही में अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर कुछ तस्वीरें और वीडियो शेयर किए थे, जहां उन्हें अपने बेटे के साथ साइंस म्यूजियम में विजिट करते हुए देखा गया। इन फोटोज़ को शेयर करते हुए नताशा ने कैप्शन में लिखा, जीवन के लिए आभारी हूँ। बता दें कि जब हार्दिक बारबाडोस से भारत लौटे तो एक्ट्रेस ने पहला क्रिप्टिक वीडियो शेयर किया था, जिसमें उन्होंने भगवान से रक्षा करने की बात कही थी। वहीं नताशा के इस पोस्ट ने इंटरनेट पर हड़कंप मचा दिया था। नताशा ने कैप्शन में लिखा था कि भगवान, जब मैं समस्या बनूं तो मुझे ठीक कर देना और जब मैं समस्या ना बनूं तो मेरी रक्षा करना। इस पोस्ट ने कई लोगों को भ्रमित कर दिया था। वहीं एक्ट्रेस के इन पोस्ट को देखने के बाद तो अब यही लग रहा है कि नताशा और हार्दिक की राहें अब हमेशा के लिए अलग-अलग हो गई हैं। आपको बता दें कि Hardik Pandya और नताशा की शादी साल 2020 में काफ़ी सादगी से हुई थी। इसके बाद दोनों ने अपने बेटे का welcome किया और फिर साल 2023 में बड़े धूमधाम के साथ दोबारा शादी रचाई। बता दें कि हार्दिक और नताशा की तलाक की अफवाहें तब शुरू हुई जब नताशा ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल से पांड्या सरनेम हटा दिया था। वहीं अब इसके पीछे की सच्चाई क्या है ये तो आने वाले समय में ही पता चलेगा। चलते चलते एक ज़रूरी जानकारी, आपको न्यूज़ नेशन के यूट्यूब चैनल पर एक ज्वाइंट बटन दिख रहा होगा। इस बटन पर क्लिक करके आप चैनल की पेड मेंबरशिप ले सकते हैं। बटन पर क्लिक करके आपको इसके बारे में अधिक जानकारी मिल जाएगी। एंटरटेनमेंट की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें न्यूज़ नेशन।